शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इंडीसेया न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले नमस्कार दर्शाबू का एक बार फिर से स्वागत है महाचर्शा में हम इन दिसी और सिटी केमल के माजल से रोज नए विशेयो पर परीचर्शा का आविजन करते आ रहे हैं रोज नए महमानों के साथ में आज का हमारा जो विशेय हो यह है कि सतर दिन के लॉफ डॉन में देश ने हमने क्या होया और क्या पाया आज हमारे पीच जो पैनल में जो हमारे महारा चर्शा में जो हमारे साथ में आज मौझूद है चंदु सबसे करूँगा कि वह कूप हमारे महमानों के सब इसे परिचे करवा देए कि मेहमान हों पर आपकर हरी सिटी साभ है वांबे से नमस्कार नहीं मैं बैटर परिचा आपना देजी हरी भाई मैं साइक्याटरिस्ट हूं आफत में मैंने काम किया हूं जी लातूर कांडला रायट्स गुजराप जी प्लट इन बांबे ऐसे कई कि डिजास्टर्स में काम किया हूं और मैं प्रैक्टिसिंग साइक्याट्र बहुत-बहुत स्वागत है सर आपका और हमारे पैनल में हैं चंद्रशेकर वाउनकुडे जी माजी उर्जा मंत्री और नापुर शारिके पुर्वपालत मंत्री और दूसरे पैनल में हैं कॉंग्र लिए अधी बावन पर हो रिखिये कि इस प्रकार से पुरे विश्वह में और भारत में कुरोना की महमारी आई है यह कि यह आपस्ध हमारे देश प्र विश्पा में आ है और इस्धाफस से लड़ने के लिए हमने लागडाउन का निर्ण लिया है एक देश की सरकार ने लिया राज़य सरकार में लिया है और दोनों सरकारों ने अब जनता ने भारत की जनता ने केंद्र कि अब दोनों के प्रेड में बहुत सपोर्ट किया है इसे दिन प्रकार से पेशन आजम भारत वाशिव देख रहे हैं यह अपने आप में बहुत बड़ा पेशन्स है और आज भी लोग दोनों सरकारों की बात लेकर आगे चल रहे हैं आप बहुत जगे देखा होगा आपने विश्व में कि लॉक्डाउन में लोग परिशान है फश्टड है लोग कोरोना से लड़ाई रोट पर आकर लगना चाहते है कोरोना के से वहाँ पर ज्यादा बीमारी चल रहे हैं लेकिन अपने महराक्ष्णों देश में कोरोना पर आप गाव जाएंगे हर गाव में जाए आज भी लोग लॉड़ाउन को समझ रहे हैं खपालंग कर रहे हैं फश्टेट नहीं हो रहे हैं और जिस प्रकार से सुविदा है दोनों सरकार को तरफ से दी जा रही है जो मिडियम क्लास है आर्थिक दूरबल है यह बास सही है कि थोड़ी इसमें सबसे बड़ा जो पॉल जाने के चित्र है वो कैसा रहेगा और आने वाले सालों कब तक चलेगा इसका रिफर्गेशन कब तक आएगा यह हमार ली चिंदा का विशह है लेकिन जिस प्रकार से लॉड़ाउन की जनता की बात करें अभी भी लॉड़ाउन को इस कुरोना के महामारी को हराने के लिए क खिक है चंदरे शिकरभाव आप डॉक्टर शिट्टी साथ आप से एक महतुपूर्णा सवाल मुझे पूछना है लेकिन इसके पहले मैं अब तक की जो परस्तिते रहे सत्तर दिन की उस पर इनके किपनी जानना चाहूँगा सभी बात है बावन कोई जी की बात में आगे लेके जाना चाहूँगा इसने काफी हमारे अर्थवेवस्ता को काफी चोट पहुचाई है पहले हम जूज रहे थे दुनिया भे जूज रही थी तो उसके उसके काफी चोट पहुची है और हमको नए रास्ते जो है वो खोजन कुछ लोग उसको 14 करोड 16 करोड तक बता रहें इतने सारे लोग अगर वापस गाव में गये हैं तो उनके रोजगार का एक सामाजिक प्रशन भी उससे निर्मान होंगे क्योंकि भाई एक मुंबई में था या बंगलोर में था या चैनाई में था या देली में था बड़े लेकिन इससे आगे बढ़कर मुझे कुछ सकारात्मुक चीजे भी दिखती है वो यह है कि हमने बड़े पैमाने पिंद्रस्ट्रक्चर निर्मान किया उसमें गड़करी जी का बड़ बड़ा हाथ रहा है अशुक चवान जी काम कर रहें बावनकुले साहब ने भी बहुत क तो यह जवाब भी मिला जो ट्राफिक कंजेशन को बहुत अच्छा उत्तर हो सकता है सारी टेक्नोलाजिकल एडवांस्मेंट जो है उसको हमने टेस्ट किया अब जैसा मैं स्पोक्सपरसन हूं बावनकुले साहब बड़े नेता है हमको अभी डेली या इंटरनेशनल लेट तो उससे हम जुड रहे पहले ऐसा सवाल था नाकपूर से रहके कैसा काम करेगा नाकपूर से रहके यह हो पाएगा दिली मुंबई जाना पड़ेगा तो कनेक्टिवीटी भी बहुत अच्छी तरह से जुड़ी है लेकिन एक बात है प्रकर राष्टवा तीसरा सवाल जो ह सब लोग मिलके लेकिन इसको नीपड़ते समय जो युवाल नुवान हरारे जो है जो है जो है उनका काफी अच्छा विशलेशन आया है इस बात पर और उनका कैना है कि एक सव्वेधन्शिल राजनेता ओकी जमाद जो है वो दुनिया भर में अगर पैदा होगी तो जो नजरिया पैदा होगा इसमें वो अच्छा होगा अगर कोरोना के बाद में संपुचित राष्टवाद को अगर बड़ावा मिलता है जैसे हम लोग अभी ट्रम जी का रवया जो है वो अलग है एक किम जॉंग यूंग है उनका आट तो सर उन्हें हो को ही बाइकट कर द जो समस्या है समस्या को भिढ़ने के बज़ा है उससे भाग जाना इसे परिस्तिति न बनते हुए क्योंकि वो अनुभव आमारे सामने है वो विनाश हमने देखा है तो आने वाले दिनों में जो एक कमपैशनेट मानावतावादी नेतूत वजो है उसको बढ़ावा मिला त चीज़ है और भूस सारे चैलंग समर्शा पर आज इसकी ज़्यादा जरूरत है जरूरत है अच्छा फार जीह यह था कि हमने इन सतर दिनों के लॉक्टन में जब से लॉक्टन खोला हमने क्या है विश्वास होया हमने आपस में तालमेल खोया है यह यह बीमारी से जो परि लेकिन जो आपसी कोडिनेशन था जो होना जी था जिसके कारण जंदा में जो विश्वास टूट रहा वह लाया जा सकता था वह विश्वास को बचाने के लिए केंदर राज्य सरकार ने क्या काम किया क्योंकि अभी अभी आप देखो ना कि इतनी से महाराज सरकार बोल रही तो यह आपसी तालमेल एक दूसरे पर आरो प्रत्यरों जनता में क्या इमें छोड़ते हैं सरकार की और केंद्र सरकार की क्या विश्वास नहीं टूट रहा है विश्वास खोना बड़ी बात देखो आर्थिक विवस्ता हम सुदार लेंगे कोरोना से हम लड़ेंगे जो जनत शांति शांति सरे मंदन मन्द मुस्कूराते हैं मैं जानना चाहूंगा सर आपसे सतर दिनों में क्या मानसिक्त अमें क्या-क्या बदलाव आए है पूरे जनता के ग्लोबलाजेशन से हम डिस्कनेक्ट हुए थे कोरोना ने हमें रीकनेक्ट किया फैमिलीज के साथ यह बहुत बड़ी बात है जो पिता ऑफिस में जूंज रहा था माता टीवी के सामने बैट रहेती और बच्चे ट्यूशन में मर रहेते वो सभी साथ में खाना खाने लगे, वो सभी साथ में बात करने लगे, वो सभी एक दूसर से प्यार करने लगे, और कहानियां बाटने लगे, बहुत बड़ी जीर। जो जो घरों में जो मतां उने मातर मैंनेजर बनने का कोशिश कैया, उन्होंने सब को काम बाठ के दिया, तुम्ही क्या करणना Dr. हमाथ भी कद्या है। इसके साथ-साथ और भी कुछ बाते हैं, शबशान जुम्य पर जयısı के बाद, हमें ये विराग आता है, अगले दिन भूल जाता है. एक्जिस्टेंशल डाइलमा भोलते हैं. इसमें ये एक्जिस्टेंशल डालमेत प्रडा लंबा समयत तक रहा है, और यह लंबा समय अच्छानक लोहों के फोना ने लगे तुम कैसे हो तुम्हें कुछ मदब चाहिए का लोगों ने खुद के हेट्रेड को कौरंटैन किया खुद के नफरत को कौरंटैन किया यह बहुत बड़ी बात है यह पॉजिटिव बात है नेगेटिव बात यह है कि को अधरुष्य है इंटैंजिबल है अनिमेजिनिबल है और ऐसे समय पर गर फियर इस दखी आलेस्टर मैंके ने बहुत-बड़ा पुस्तिक लिखा था एक बड़ी नॉवल की एक जमाने का फियर जो है यह बढ़ते जा रहा है और फियर के वज़े से गबराट के वज़े से गुस्ता आते जा रहा है और साथ-साथ में शक्त के बावना आता है जो लोग जो ऐसे कहते हैं इतना लोग को आफिस मिला और इतना लोग को यह करो फिर आधा अधा रफिक यह अच्छी बाप है पर उसके साथ साथ जब तक ये डर कमने होगा, लोग एक दूसरी के पर शक करेंगे, कोई चीका तो लोग हाथ उटाएंगे, वाइलन्स होने की संभावना है, फोबिया, एंग्जायटी, डिप्रेशन पढ़नों की संभावना है, ऐसे समय पर हमें पापा फिगर चाहिए, मुझा तो डिप्रेश कॉंफरेंस बीके समज को सान जायता है, वैसे सेंटर में, स्टेट में, और गलियों में, अर इस्तिक में पापा फिगर समाज को सान करना चाहिए, और अइसे समय पर हिंदुस्थान में आठ में से एक व्यक्ती मानसिक रोगी है, ये करोना से पहले, पांच में से एक करता है वो डेली वेज लेबर है इनका हम क्या करेंगे यह सोचना बहुत इंपॉर्टन है क्योंकि क्योंकि कितना टीबी नुकसान करता है उतना मानसिक्स वास्ते पर भी नुकसान होगा कोई भी टास्क फोर्स में सेंटर हो या स्टेट मेंटल हेल्थ पर्सनल नहीं है सभी लोगों को बचाने के चक्कर में है पर जो करोना वारियर्स हॉस्पिटल में जूंज रहे हैं नर्सल जो जूंज रहे हैं जो वाड़बाय जूंज रहे हैं उनके प्रती मानसिक संतुलन ठीक रखने का कोई उपाय सेंटर या स्टेट ने आज तक नहीं किया सब करोना ये सब बोल के होने वाला नहीं है सिस्टम्स तैयार करना चाहिए एच्छा रहें इम्रान आपके टिपने चाहूंगा जी हाँ बिल्कुल जैसे आज का अपना विशेता हमने जो बीते सतर दिन ते क्या खोया क्या पाया जी बाउंड कोड़ी जी से मेरा एक सवाल है जिस तरह से अभी स्टेट में राजनीत ही हो रही है इस मामले को लेकर जहां एक तरप पु कि देखेए कि महराष्टा सर्थकार में जिस प्रकार से क्वारंटाइन करने के बारे में जो डबलो एचो के नौंस है उस नौंस में थोड़ा सा स्टीकली फालो हो गया रता है तो शायद और थोड़ा सा हम इतना आगे नहीं जा पाते एक थोड़ा सा वहां पर मुझे कि दूसरा असे पिक कर रहे हैं अब झसकार से बढ़रे की जहां से ट्राइवलिंग हो रहा है बुंबाई तो पुना से जो ग्रामी अ rich craz coal को आने के बाद है फिर उनको रौई करना यह थो ग्सक्रुऌ करना इससे ज़्यादा उन्होंने कहीं करा बाहर इसे वह जाती है क्याम के क्यांव से और सोचल डिस्टन सिंग जो भी कोरोना के नियम है उसकी इसाफ से अगर हो जाता तो अब यह जो है दो किजैंगे है और जिस परकार से हमारे राज्य सरकार के राज्य सरकार को बार बार और ने वहां के दिलादिकारी हो उनको सारव बाते कहने के बाद जो नहीं हो पा रहा है मुझे लगता है इसमें थोड़ा राज्य ठेकरा ने खेल दिया तो अभी भी इसमें बहुत सा शुदार हो सकता है अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है रहे से लगता है और उस पजे से पुरणा को बड़क मिली है और उसको रोपना पो जरूरी है जिस तरह से जैसे जिस तरह से जी जैसे आपना विशे था कि 70 जिस तरह से कई आपार जगत में लोगों को कई जिस तरह से ग्रामीड में बढ़ गया है और जिस तरह से ग्रामीड में कोरोना बढ़ रहा है शायद लॉक्डाउन का अच्छे से पालन नहीं हुआ ऐसा उनका कहना है तो पहले केंद्र सरकार ने जिस तरह से राज्जा सरकारों को अधिकार देने चाहिए थे जोन डिसाइट करने में और बाकी निरने लेने में वह एक्चुली राज्जा सरकार और डियम जिला दिकारी तो देखी यह जो एपिडिमिक डिसीज आक्ट जो है देते और उन्हें डिसाइट करने का पहले से मौका देते तो शायद जो है जो है जोन्स के बारे में बहुत अच्छा निगरानी रख सकते थे पहली बात दूसरी बात यह है कि इसको फर्वरी में ही हमको उसको लॉकडाउन करना चाहिए था इंटरनेशनल बॉर्डर्स और है वहां से जो जो जहाज आया था इंटज धियुद सैनिक लो जेकर वह सैनिकों के वझज़े से फिर वे मेर nouveau में गया है कैलकटा में गया मुमभी में गया और और उसको फिर Bombay Fever कहा गया तो हमारे पास वो डेटा था हमारे पास यह spread कैसा होता था उसके calculations थे, R0 principle के calculations थे, लेकिन वो नहीं करने के वज़े से 15 से 20 लाक लोग तो Bombay में आ गया और फिर एक कहावद भी आई कि खता थी, पासपोर्ट की और सजा राशानिका लोग भी तो 20 स्क्वेर किलोमेटर में कितने लोग रहते हैं तो 20 स्क्वेर किलोमेटर में धारावी में 10 लाक लोग रहते हैं यह density आप जो हम मुर्गिया रखते हैं उस तरह से लोग अपर धारावी में रहते हैं एक रूम में 24 लोग रहते हैं, बवनकुले साब को अच्छे से जानकर यह हो चीज की, कि शिफ्ट में लोग काम करते हैं, एक वक्त रूम में नहीं रहते हैं, लॉक्डाउन के वज़े से क्या हो गया, यह सारे लोग एक रूम में रहने लगे, अभी ट्रेंस, ट्रेंस के डि सबस्टे तरम की सबसे बड़ी खामियाएदा, जो भूगतना पड़ा है, आम्धाबद को भूगतना पड़ा है, जो एल-स्तृंगमेरिका में है, वाइरस का यह ही नहीं भी ही लिएविरस, पहले कहा जाता था, गुखार है, वोडी शड़ी है, खासी है, अभी कहा जा रह तो काफी सारी समस्याइब वक्त के साथ उसको बदलते रहना पड़ा है। अब इतने दिन में लॉक्डाउन कैसे कोई रह सकता है क्या तो घरे धरे खुलना पड़ा लोगों को अपने अपने घर में वापस जाने देना पड़ा ये कंद्र सरकार का निर में था अगर नहीं करते ग्रीन जोन में और दिक्कते खड़ी होती तो यह जा रहे है यह लोग बात सही है जाने के वज़े से कोरोना वहां जाएगा यह बात भी सही है कि व्यक्ति जो है वह संक्रमन लेके तो जाई रहा है उसमें कोई डाउट नहीं है लेकिन एक पंचसुत्री जो गाव का कोल तलाठी गाव का कोतवाल जे पांच अधिकारी दो सब्सक्राइब तो यह लोग जो है यह स्कूलों में उनको क्वारंटीन करते हैं अब स्कूल में क्वारंटीन करने के बाद घर से ही टिफिन आ जाता है पर खाल से गाव में जिस तरह का इनिशेटिव लोगो इनिशेटिव लोग आने नहीं देते साब आप किसी गाव में जाकर देखे अभी लोग लोग खुद सोचल पोलीसिंग उनका शूरू है प्रॉपर ली तो वो सारी चीजों से हम लड़ रहें लेकिन एक बात ध्यान में रखिए कि यह इंडिया में आने के बाद यह बड़ नलगा किने सारी चीजों को नजर में रखकर हमें वो पालीसी बनानी पड़ेगी और सबसे बड़ी बात अभी कोई विरोधी पक्षविपक्ष नहीं और अभी कोई सत्ता पॉस्टा नहीं अभी हमारी लड़ाई जो है वो एकटा होके में जो है वो कोरोणा के खिलाफ है कि जब तरह इसका वैक्सिन नहीं आता है, अब तक इसके साथ हमको लड़ना पड़ेगा, अर्तविवस्ता को भी जगह पे रखना पड़ेगा, लोगों की मेंटल हेल्थ का सबसे बड़ा आंसर यह है कि वो काम से भी लग जाए, वर्क प्रॉम होम से लग जाए, ठीक से, बह काम अगर हम 200 दिन कर देंगे, तो यह जो रिवर्स माइग्रेशन जो हुआ है गाओं में, उनको भी काम मिल जाएगा, उनको काम मिल जाएगा, तो बड़े पाइमाने पे लोगों के हाथने पैसा आकर, डिमांड चीजे खरिदना शुरू करेंगे, जिसे हम कंजम्शन कहते है, वो कंजम्शन एकोनॉमी में बढ़ाना बहुत जरूरी है, और MSME, MSME का देखो अभी गड़करी साहब जो उनने कहा कि पांचला करोड तो उनको अभी देना है गवर्मेंट को, पीएसी उसको, जो काम उनों ने किया है, वो उनको मिलना चाहिए और करजे के जगा, उनक को खड़े नहीं हो पाएंगे, तो कुछ उपाय जो है, वो सबको मिलके करने पड़ेंगे, एक लिमिटेशन होती है, चाहे सेंट्रल गवर्मेंट हो या स्टेट गवर्मेंट हो, उसके लिमिटेशन को समझते हुए, सबको सूझ-बूझ के साथ, एक दूसरे का साथ देते हुए, इसमें से मारक क्रमन करना होगा, रास्ते निकालने पड़ेंगे, और इसके साथ लणना भी पड़ेगा, पैंदर्शकों को बता दू कि हमारे साथ में डॉक्टर आलो सुष्टा जो है, आलो जी आपके ठिपनी जो है, कि ये लॉकडाउन का सब्सक्तर दिन का जो प मेरे महारास्ता के टास्क पोर्स में जो जो डॉक्टर से उंता कहना है, इनके साथ में अभी काम कर रहा हूं, कल बड़ा एक अभी लाइव है, तर्टी स्ट्रेंज आइडेंटिफाई किये गे, ती स्टी स्ट्रेंज, और डॉक्टर लाने ने कहां पिकले हमारे वेबिनार स्टाइलिंटरिक्स, कई जगह बहुत कम है, तो ICMR चेक करिए कि कौन सा स्ट्रेंग कमजोर है और कौन सा स्ट्रेंग हो जादा है, पर तो ये स्ट्रेंज छोड़ दीजे, एस्म्टमेटिक क्यारियर्स खतरनाक है, बहुत ज़्यादा है, आपका ड्राइवर पॉजिटिव होगा, पर उसमें कोई स्ट्रेंज नहीं होगा, फिर आप हो जाएंगे हो जाएंगे पॉजिटिव, आप शायद आप हास्पेटलों भी जा सकते हैं, ऐसे बहुत सारी का केस ऐसा ही हुआ है, हाँ, एस्म्टमेटिक जो है, अकोला में ऐसी हुआ है, अशोक्ता जी का केस ब पड़ेगा, लास्ट एक बात है, करोना से हमें, करोना के साथ हमें जीना पड़ेगा, हमारे हाथ में सिर्फ एक ही चीज है, रोग प्रतिकार शक्ती को बढ़ाने का, अपने इमेंस की को बिलको रोग प्रतिकार शक्ती बढ़ाने का पूरा कोशिश यदी करेंगे, तो शा कि इसमें पूरे समाज साथ आना चाहिए, सभी सरकात के सभी अंग साथ आना चाहिए, और एक पक्षा देश के लिए क्राम करना चाहिए, अपने लिए में ये सबसे बड़ी करोना का एक सीख है, इकटा आओ, ने तो मैं तो मैं तुमें मारूंगा. सबसे बड़ी चीज हमने पाई है, तो कम से कम देश की 60% जनता को डिसिप्लेन और करोना क्या ये बात समाज में आ गए? ये समझ में आ गया है, हाथ दोना आ गया है, सैनिटाइजर का मतलब क्या होता है, ये समझ में आ गया है, लोग मुझ में सैनिटाइजर नहीं लगाते हैं, ये ये समझ में आ गया है, तो ये चीजी उपलबती है, सोशल डिस्टंस तो ऐसा है कि 140 करोड का देश है, तो सोश या रोजघार का मुद्दा हो यह हमने बहुत बड़ा लॉस किया हैं तो मैरा मतलब है कि जान है जहान है वो सबसे बड़ा मुद्दा है हमारे लिए दीरे दीरे दिस प्रकार से अभी अतुल जी ने कहा है और वावन Bennoедь कीने कहा है कि इसमें अरोग जीत के इस देश को उस सदी में और जिस परकार हम लोग कह रहे थे कि दिवाली सुनरी होगी और उस दिवाली में हम जरूर करोना पर मात करेंगे और सब लोगों को रोजगार मिलेगा और पॉजिटिव थिंक्षी के साथ में आज़े चंदू सार आपके तरफ आना चाहूँगा मैं आप कैसे समिक्षा करते सार इस वीशेट समिक्षा मैंने अभी डॉक्तर साथ की बात सुना डॉक्तर साथ ने पहले भी इसके पहले सेशन में कहा था कि हम लोगों ने अच्छा तो बहुत कुछ पाया इसमें अच्छा पाया ल हमने उसके साथ में क्या किया डॉक्तर सार में बहुत अच्छी बात कहीं कि जो लोगों महां पर काम कर रहे हैं उचके साथ में खड़े रहना है जबकि आज ऐसी व्योस्ता है कि लोग काम करने को त्यार नहीं क्यों नहीं पिछली बार भी हमने समिक्षा की थी इन लोगों करने के लिए उसकी योज्ञा किया है यह रवार न हुआ हम्ने क्वे टोफ। करना है कों इपना चलंग में क्या किसा ड्ना है प्लानि होग मैंолодने के लिए प्लानी होना चीए था कि हमने आपस में विश्वास होया है राजनीती की है पूरी हम भली बोलते कि इसमें राजनीती नहीं कि नहीं होने चीए लेकिन हर व्यक्ति ने राजनीती कि बेटी और बाप दुनु एक जग जा रहे थे पानी का वहाव तयज हो जाता है नहीं हो जाया तो बाप बोलता है बेटी कंते पिता जी नहीं आप一些 की तो बेटी समझाती है कि कितनी भी विप्रित परिस्तिती आ जाए आप मेरा हाथ नहीं छोड़ोंगे बुझे यह पता है मेरा भली हाथ छूड़ जाए मैं पगड़ू तो यह भावना केंद्र सरकार में होनी चाहिए थी इस्टेट सरकार के लिए वह कहीं पे भी पूरे इसम हमेरे करें जाने हैं सब्सक्राइब लड़ना है लेकिन मजदूर को यह खृसमी लड़ना सकते हूँ लूग यह mai मारें देश भी को पैसा नहीं है खानेको नहीं हाथ नहीं पहला सकते ओंही हम ने उनका विश्वास नहीं दिला सकते हैं कि आपको कल खाना मिलेगा इस चीज के लिए सरकार के प्रयाइश होने चीज़ थे कि जो विस्तापीत मजदूर विस्तापीत नौकरी शिदा है वो यदि अपने गाउं जाता है तो हमारे हाथ से तो ज्यादा विस्तापीत है मारा से इससे हमको यह चिंता नही आपकी विवस्ता क्या करेंगे यह चीज एक सामोई ग्रूप से जो केंदर सरकार के निरेजना में होनी चीज़ है हमने हमने हमारा एड्मिस्ट्रेशन खोया है हमने हमारा जो काम करने का ढंता हो खयाता सिफ हम देखे कि इसको कैसे बचा सकते है पहले बार लॉक्ड़न पूछा था हमको लॉग्डोन करना कि यह वहस्ता, क्या करकर की बिल्कुल नहीं पूछा था तो साम्ने क्या बड़ी चीज खोये चलो घरो में तो हमने विष्यास पा लिया है गोरों में काम सिख गए लोगों से मिलना सुख गए खाली बठी आदमी क्या करेगा लेकिन जो विश्वास होए आज जनता के बीच में वह विश्वास लाने के लिए आप पांच लॉग्डन में क्या करूंगे मेरा तुल लॉड़ी जिसे भी आप चंदर कुली सवाल है कि व परसेंट सुरक्षीत है उसके साथ परसेंट लोग पेटकी आपको लेका सुरक्षीत उसके लिए आपके पास में क्या योजने जाहिर करोंगे आपने क्या इसके लिए प्लानिंग किया मेरा सवाल है सबसें चंदर शेकर भाव आपको भी जवाब देना है और अतुल लोड लिए केंद्रा सरकार ने राजनीती कभी की नहीं है केंद्रा सरकार ने पाफ पाफ बार मुख्यों मंत्री जी की बैठक लेकर हाई बास सब्सक्राइब के पहरे कुछ भी चाहिए कि वह बैठक हमें नहीं दिखाई दी आफ 물도र के नहीं के कैनल सरकार में राज्य सरकारों के सारे मुख्यमंतियों से उनकी पर्षितिया वहां पे होने वाले अधिक वार्चने, वहां की मागरेंट लेवर, वहां के किसान, वहां के सारे वर्थ, इसके उपर आधार के उपर फिर योगना बनाई, अलग-अलग कि बहुत कूरोना में कि अपर भी है करोना का महराश कानी नियुत कि किस लोगों को खाना जेना कितने लोगों को निर्थ कि लोगोव को फीड करना वगरे उसके बात में यह नहीं करूंगा वन्होंगे एक मानखेक्सथा में तो मरेंगे हम गाहं पे तो ऊरखी से रहेंगे अब जब को सारगेश वह थे उनको सारा खाना खिला रहे हैं उनको छारी पाल्टीघ्य मदद कर रही है ते मतपस्माद के होग सब्सक्राइब सब्सक्राइब लोगों में और इस वज़े से मागरेंट लेवर में डर तैयार हुए तो फिर के बाद कोई उससों रूप नहीं सकता और इसलिए सब्सक्राइब लगा है तो फिर उनकी वज़स्ता की सरकार ने लगाई अब वह राजनीति उसमें रेल्वे में हुई क्या नहीं हुई क्या इसमें आज का विशा नहीं है कि राजनीति में पूरी चर्चा अपनी डॉक्तर साथ हमें पॉजोटु चर्चा करना है तो मेरा कहना ऐसा है कि फिर दोनों सरकार ने अपने अपने लेवल पर फ्रेंच होड़ना एक चीचोड़ना तो मुझे लगता है कि चवस्ता करने लगए तो मुझे लगता है कि अभी बहुत सा कंट्रोल है कि जो गाव में गया हुआ लेवर है उनको का जो कोरोना अगर वो उसको इस्पाइब कर रहा है उसको गाव के बाहरी को उसको फुरा खतम दरके फिर गाव में चोड़ना गाव में गया भी है तो उसको रोकना ये पाट पे लागडाउन का बहुत बढ़ा आगे समस्तिया रहने वाली है चेवरी विह को अहलना गेगा को मिकशन करना पड़ेगा था इस प्लीर अग्यूमन का भॉचनों की बढ़े गा किसां की इस आँ और को चाहते पड़ेगा तो कुर्वर प्रॉजगार वेघार भुक्ताना ओधरे उसको साल गन्टार करते हुए को इतक कि अदर सलकार constitution सब्सक्राइब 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 सुनिए यह ऐसा है कि यह उन्होंने दिया हुआ तर्क जो है वाब बता रहे हो राजस्थान में जब अधित्यनाद जी ने कोटा में बसेस भेजी थी तो उनको तकलीब नहीं दी गई परमिट लाओ पी उसी लाओ चेसिस नंबर लाओ यह लाओ वो लाओ अईसी तकलीब नह गाहने, छी आफ और शारव जेमील नी किया था राजस्थान सरकार में और राजस्थान सरकार जितने ख्शमता है उस स filme और से काम कर साहज नीती अगर आप बोलोगे तो सोनसुजarin अच्छा काम कर रहे है, क्या राजस्थान पोलोगे उसको, महराश में किसी को रोका करना लोगों को मदद करना सरकार के पीछे खड़ रहे ना राउल जी ने कहा कि फरवरी में उन्होंने बारा तारिक को कहा कि बहुत बड़ी समस्क्राइब सरकार को इसके ऊपर अभी काम करना चाहिए वही घर भी को कि इसके फर्वत बोलेगा नहीं इसके ऊपर प्रक्ष को बोलना पड़ेगा तो हम भी शुर्वात से बोलते हैं सुनिए सुनिये सुनिये सुनिया हमारा सिंपल इत्ता कहिना है दुनिया भर में पैकेजस दिये गए सारी आर्थव्यवस्ता है चर्मराय गई अब हमारे सामने क्या है हमारा पहले ही unemployment rate जो है वह काफी हाइथा बेरोजगारी का दर हमारा पहले हैं था हमारा क democrat का sofra लोगोंगा लोगो की जरुरत है पूरा कर बर्लाद के शम्ता जो है अन्यशी। फिर अमरीका ने पैकेज दिया, इंगलने पैकेज दिया, यूरोपियन एकोनोमिक यूनियन ने पैकेज दिया, उन्होंने पैकेज कैसे दिया, तो सीधा लोगों खाते में पैसे डाले, 15,000 डॉलर का जिनका उत्पन है, उनके इसमें 1200 डॉलर डाल दिये, जो कूपन सिस्टम है, बेरोजगार नहीं दे पाया, तो कूपन देते हैं, हमारे अर्विन सुप्रमुन ने सामने यूनिवर्सल पेसिक इंकम स्कीम की बात की थी, जो इनके मोधी जी के एकोनॉमिक एड़ जो छोड़ के चले गए बात में, विरल अचारे चले गए, पंगड़ियाजी जो पहले से खड़े थे 2013 से इनके साथ में वो भी चले गए, उर्जित पटेल, इनके खुद के जो रिलाइंस में थे, वाद में गवर्नर बने, वो भी कंटिंजन्सी फंड को हाथ लगाने के लेकर वो भी चले गए, अभी अगर हम पैसा लोगों को देंगे निए, जो पैकेज चाहिए, तो कैसा होगा, इन्होंने एक लाग शासी जार पास्टो करण जो है, वो एक्चुल लोगों के लोगों को मदद की है, जिसको हम कह सकते है, पैकेज जो पॉइंट दशमलो नौ जो है, इसके उपर तो मार है, अभी चार करोड से ज्यादा लोगों मद्यम वर गिये जो है, लोगों मिडिल क्लास, ये लोग बीपील में आ गये है, तो सीधा पैसा देना, MSME को सीधी मदद करना, 7500 जो है, वो 6 महा तक डालना, 10,000 अभी देना, ये अर्थवेवस्ता को ख जहाओ कि इसमें आई, लेकिन फिर वो बाते हो नहीं रही है, और दिन बदिन लोग इसमें जुलस रहे, अर्थवेवस्ता जुलस रहे है, और उसमें अगर विपश चुप रहेगा, और कुछ बोल नहीं पाएगा, तो कल को ये भी सवाल खड़े होंगे, कि जब गलतिया ह कि उसको भी अगर किनारे पे रखने का काम कर रहे होंगे, तो ये अर्थवेवस्ता हाशिये पे चले जाएगी, ये अगर नहीं सुनने का जो है, मोदी जी किसी का सुनते नहीं है, मोदी जी ने पहले लौड़न में पता नहीं उनको आड़ बजे, कल भी रात 11 बजे उन्ह मोदी जी तो सुभा आके बोलते हैं कि मैं तुम्हारे पीचे खड़ा हूँ, मन की बात जैसा रेडियो जैसा उन्होंने मेसेज दे दिया, सामने आते आज कहते हैं कि मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, मैं तुमको ये मदद करूँगा, वो मदद करूँगा, पैकेज वह प्रव्यानर नहीं था उन्हों ने छे साल की गिना दिया है। प्रोटी ने आपकी बात सुन ली है आपको प्रमोशन मिल जाएगा चिंता मत करिये आपको प्रमोशन मिल जाएगा प्रमोशन मिलता है पता है हम लोगों मुझे मुझे लगता है कि कोरोना की महामरी में जुस्ते के बात सुन लेकिये कि कोरोना के महामरी में हमने क्या कोया पाया कि हमें लोगों को किस तरह से बचाना है उसका मांसिक संतुलंग कैसा रखना है दिल्ली सरकारों से क्या और मिल सकता है राज्य सरकार से और क्या मिल सकता है हम यह विश्यां कि अधार पे हम लोग आगे तके जो दर्शक जो भरतियांता प्लिटिक निता है पने राज्य सरकार को क्या बचाना चाहते हैं और राज्य सरकार के जिए कंद्र सरकार कुछ जाए है और ये बास है कि हमारे देश 120 करोड वाष्चेव का देश है जो देश 5 लाग, 10 लाग, 25 लाग, 10 करोट, 8 करोट, 5 करोट, वहाँ पे डारेक्ली कुपन देना, उनके अपन में डारेक्ली पैसे डालना, वहाँ की एकोनामी का सब कुछ ट्रक्चर देका, तो अपने देश में पॉसिबल नहीं है, और यह वो देशों से हमारे देश के तु सोकर, मैं आपको बहुत जोर्देर से कहता हूँ, मैं पीयों में का रिपोर्ट आप देख लीए, दो घंड़ा सोकर, पूरा अध्यात्मिक, उनका सभी बातों पे ज्यान है, तो वो पुरे देश के जंता को बचाने के लिए, क्या क्या करना चाहिए, ऐसे मुश्किल करना चाहिए, मुझे लगता है कि अभी हमें आज की तर्शा आप जी यह एक जन्सा के बीच में सकारात्मा कामरेश कारी इसकारात्मा विजेपी क्या कर रही है, हमारे डॉक्तर क्या से रहे है, हमारे आज का जो विशा है, जो बहुत मत्तोपुन में से बीस्चेन ये लाय यह ज़ादा आध दर्यांनी लूगा, ज्यदा ल कोई भी आउट आप ट्रेक अगर आप बात किया विखां आपका स्वचना है तो फिर यह मने जो बोले है कि हमने जो उपाय बताय है सरकार को, तो वह कोरोना से संब्दीत है, क्योंकि करोना और अर्था वेवाश्ता दोनो एक दूसरे से निगडित है और उसका सोलुशन हमें निकालना पड़ेगा और सुनो सुनो मेरी बात नहीं तो वही मैंने कोई आउट ओफ ट्रैक जाके कोई बात नहीं की है अगर आउट ओफ ट्रैक महें गया हूं तो फिर अभी जी भी गये है जिनको नोबेल प्राइज मिल करण क्या बदलाव आये वहीं पर चर्चा है और यदि नहीं होता तो यह सारी चीज़े नहीं होती अपने भी अलोग जी कहा कि अपनी उधारन ले लिए अपर नहीं है और कार्पोरेशन को चाहिए महाँ पर बेड रखना तो क्या वह पहले उससे उसका पूरा सेंक्षर ल अपने लेवल के जितने देश हैं उनके साथ में करो कि अपने साथ में अपने साथ में अपने एकोनोमी जो देश पढ़ा है वो कैसे जीरा हम कैसे जीर हैं जो समस्या है राजूतिक लोगों की कि कभी भी किसी बी परिस्तितिते में अंहें लोग साथ में नहीं है इतने बड़े संकट के समय में ये सबसे बड़ा हमारा नुकसान है सबसे बड़ा खोया कि ऐसे संकट के समय, जा परिवार एक साथ में आ गया, पूरा देज भी एक परिवार के साथ में आना चीज़ता है, बड़ी हमारी यह है कि हम इसमें नहीं आ पाए. सब्सक्रार जर्पराइम वर्थ के लिए जो सामाजिक से संटा है समाज कर रहा है सरकार के तरफ से कुछ नहीं तरफ से दोट यह खाना भी सब्सक्राइए से प्रप्रशना करता हूँ आपने गोष्णा कर दिए वाध से तीन मेने का किराय नहीं ले रहा है तो तीन मेने का किराय वह तो निए रहा है उसके पास एक खोली अजी भाड़ा उसका एजी उससे खर्चा चलता है आप कैसे दूसरे के प्रॉपर्टी भाख मार सकते हो कैसे नहीं देंगे तो उसके परिया व्यस्ता करूं आप कैसे नहीं देंगे आप उनका भाड़ा छोड़ने को बोले जिसकी उसके वरों से कमाई है कहां से आप मोदी जी के बात कर रहे हो मोदी जी को नहीं पता कि क्या यह लोग भी नहीं है वहां से पुरा करेंगे आप सब को साथ में लेके चलिए उसका तीन मैने का भाड़ा चोक ने बोलते तो आप देड़ मैने का भाड़ा आप चुकाने की थाकत ने के साब उसमें अपना पूरा पगार चुड़ी है किते विदायक है किते आमदार है किते खासदर है जिनों ने अपनी कोरोना के प्रिण में पगार छोड़ी है अप उनकी बात करीं ने सब तीन मैने में का करें देखिए सामाजिक विवस्ता बनी रहे और समाज का जो इस सपोर्ट समाज को मिले इसलिए लोगों को सामाजिक रचना के ताथ लोगों को रिक्वेट की कि वह सीर माना मत मांगे कि रहा है आपका क्या जा रहा हुआ है पुना को लूट के बंबई को दान दे रहे हैं आप आप से बड़े-बड़े हुकम लारी कर जिए कि मजदु जी ने चंदु जी महामारी जो है यह पहली बार आई ह इसलिए प्रिपेर नहीं ते यह भी अमको एक्सेट करना पड़ेगा हम लोग हर समाज का वेक्ति यहां से महारास से कोई बुका नहीं गया साब कोई मजदू पूरे मारास से बुका नहीं गया रस्ते में सब जेका खाना खिला-खिला के लोगों ने बेजा यहां पे यहां जिसको घरमालक नहीं ले रहा है ऐसे कई लोग है जिसके नोकरिया तके ली गई है यह जिसको फीर में से पगार नहीं मिली है आप बावनकुले साब बोल रहे हैं कि आप खाना खिला रहे हैं एक बद्दम वर्गिया परिवार सर ना खाना मांग सकता है ना उसके दरवाज सब्सक्राइब कर दिए तो यह समस्य जीवन में इसके साथ भी जिना पड़ेगा वीडिया परिवार का लोग जो आदमी है वो जो उसकी जरुँ से वो थोड़ी उन्होंने कम कर दिये उन्होंने अपना रवाया कम कर दिया है जो लगता है कि बहुत ज्यादा दिन का यह व सब्सक्राइब कर रहे हैं हम लोग आज ही कहेंगे कि मद्यमवर के लोगों का मांसिक्ता उनकी सम्जोर कर देंगे मुझे लगता है कि उनको भी कुछ एकादा ऐसा पैकेज मिले जो मिडियम क्लास के लोग भी आर्थिक दूरबल परिवारों जैसे अपना जीवन वापन कर सकेंटी तो हमने उई हँने रही कहा है कि हम दोनों सब मिलके अभी जो जो वंकीत लोग है जहां पर हम सरकार नहीं पहुचाता है जहां नहीं निकरते एसे अई सरकार सरकार से मात रहाएं जो दिया है सभी करें और सभी समाच को सभी धर्ण को सभी लोगो को महांने के लगने का धर्या दे यह हमारे हाथ में हैं किसने क्या विद्धिया इसका विछने से बहुत लंबा है जो मांसिक इस्तिती अभी तैयार हो रही है एक पेट के आग की बेरोजगारी की लोगों के घर में खाने की नहीं है लोगों के पास रोजगार नहीं है किते दिन ऐसी अवस्ता में अदमी नॉर्मल रह सकता है बहुत आसान सा प्रशना आपके लिए लेकिन मुश्किल जाओ के अंवाल मेराज भी था एक प्रिट में बता धू कि जब लातूर में बुकंपाया था भूही थे उस समय अपूरा परीश देदी काई कोई दोक्र साब की है लातूर में भी मध्यमवर्ग क्यों में खड़े रहेकर कुछ मांगने रहेती है तुसरी बात ये जो दर्क बात करना हूं लाश्वूर के भुकम्प में थोड़ा हाद्रा थालातर लोका जावा कड़े पढ़ाई चे अलंदी वरून लोका घरी के ले आनि लाश्वूर वर उसकल एस्ट् गुजरात के लोका पड़ू दायते है यह उड़ा पड़ा पड़ी धाली है अर्थ्वेत के समय या कोई आपके समय अप्वा बहुत पहलती है तर बहुत बहुत लगती है और ये बात अब सरकारों ने स्टेट हो या सेंटर हो इन्होंने कंप्लीटली इग्नोर किया कि यह इतना बढ़ गया है कि उन्हें घर जाने कि बहुत इस्टार वहां से पोना जिची कि वा मत मरो यहां के मरो यह मुझे लगता है बहुत बड़ा फॉल्स लाइन है अपने डिजास्टर मैंने का स्टेट एजमलेशन नंबर वान नंबर टू हिंदूस्तान आफट बहुत बह इस मत्सी में उस्टन जिसे रेजिलियंस जो बुद्द है वह बहुत जबर दस्ते पर बहुत जादा रेजियंस पर हम हम यदी हमें और एस्किमेट के तो तकलीप होगा मानस एक स्वास्ता में क्या होगा मैं आपको बताता हूं इंदूस्तान का रियाबिलिटिशन बड़ हमें और बातं हमें जल्दी वापस बिल्टन इंदु के बाद हमने घर भांडा अरकाम और पोस्क्रमाटिक जो है वहाह बहुत लंबा समय दक चला इसके उपर किसी का ध्यान नहीं था, विजिबल वोन्स पे ध्यान है, इन्वेजिबल वोन्स पे ध्यान नहीं है, कानला में यही हुआ, लोग मरें कॉंपेंसेशन दिया, घर बन गए, जिनके हजबन मर गए, वो अवरत में शादी किया, और होगा है रियादेशन, वक्त आय है कि जब mental health rehabilitation होगा, जब productivity बड़ेगी फैक्टरियों में, तो इस हालत में जब काम पे जाएंगे, इन कुंस का घ्यान काम पे ने रहेगा, यदि mental health package नहीं चाहिए, पाइसा नहीं चाहिए, और mental health system बड़ेगी, तो मैं कहता हूँ, productivity बड़ेगी, डर कम होगा, family life अच्छा अभी क्या होड़ा मैं पोपर ली बताता हूँ, there will be a mental health avalanche in places where there have been deaths, जहां मृत्यू बहुत हुई है, वहां मानसिक टकलिफ बहुत होने वाला है, आप सोचे, जो लोग मरे हैं, उनके मृत्यू नहीं हैं, लोगों ने चेखा नहीं है, उनका क्रिमेशन तक भूआ नहीं ग काफी समय तक समय तक ग्रोते रहेंगे, बहुत उदास रहेगा, और रिहाप्राइशन पैकेज सिफ धर बागना और कॉंपेंसेशन देना और बैक में पैजा डालना, इससे नहीं होता है, यार, रिहाप्राइशन पैकेजेसा है कि लास्ट जो जो स्टर्वाइवर है, उनक काउंसलिंग की फसिलिटी जाना चाहिए, यह बहुत इंपोर्टन्ट है, यह मैं जो तो कहता है, बंबे में होगा, अमदाबाद में होगा, इंदोर में होगा, जहांजा मृत्वी होगा, उसमें एक कोब्यास बढेंगे, घबराद बहुत बढेगी, वाइलेंस बढेगा, यह मैं लिक देओ आपको, कोई ठीक हैगा, कोई खासेगा, उसके प्रती गुस्ता बढेगा, और हाता पाई भी होगा, नमबर तीन, उदा सीन, अवदा सीनिया, और पैनिक अटेक, पैनिक अटेक अटेकर भाए, मुचे कोछ होगा है, मुचे को बढेंगा, यह जा होगा, कि करोणा से पहले, आप एट आप प्जायर गुदोन आप सेवनीन खाव इंडिया हैग, भी बढेंगा, गुदीक अटेन थेन महने पहले होगा यह डियंज है, लिए यह रुदा पेले सीनिया है, लिए नमेन पहले हैं तूद आप नैंटेन से चाह उनार प्टर्वर्ड जरह देखो, हिंदुस्तानियों को जब तक हम कुछ देते नहीं है, कुछ खिता नहीं है, जब तक आत्म शांतिनी हमने कुछ किया, उसके आत्म शांतिनी होते हैं, आना देना इंपोर्टन है, इसमें कोई गरीब अमीर और मेंटल हेल्थ बड़ा यूनिवर्सल सेकुलर एजंडा है, इसमें कोई गरीब अमीर मिडल क्लस में होते हैं, तो मुझे इसा लगता है, यदी समाज को फिर से इकटित आना है, सभी पार दिया मिलकर, नैशनल गवर्मेंट होना चाहिए, सभी ज हरे एक गट के जो लोग है, उनके प्रती ज्यान देगा, पुलिस वालों में इतना डर है, रास्ते पर जब हमें वो रोकते हैं, तो हम काड़ बताते हैं, दूर से देखते हैं, छे फिर दूर से दिखता नहीं है, जो कि पुलिस वाले भी कापी जुसर गएगा, तो I think there is a social epidemic of fear, that has to be addressed, like you address food and livelihood and business. ठीक है, डॉक्टर साब, हमें conclusion की और चड़ा पड़ेगा, क्योंकि घड़ी की सुझिया भी बता जीजिए हमारा वक्त खतम होते ते आ रहा है, मैं सभी से बारी बारी से concluding tip नहीं चाहूंगा, आलो सरा, हमें आपसे शुरुआत करता हूँ, कि इस मुद्दे पे कभी किसी इस ने विचार नहीं किया है, उस मुद्दे पे मैं चाहता हूँ, अतुल जी और वावन कुड़ेसा, यह मुद्दा जो है, हम लोगों को थोड़ा सा हाइलाइट करके, आप अपने अपनी पार्टी लेवल पे भी, इसको हाइलाइट करके, इसके solutions के दिशा में हम लोगों सब्सक्राइब करना होगा, आपके टिपने चाहूंगा सर को में चलते चलते चलते, देखिए हम सबने मिलके, सभी समाच के, सभी वर्गने मिलके, सभी का सजेशन लेते हुए, डॉक्टर साब जो सजेशन दिया है, और हम सब में एक पॉज्योटिव रहा लेकर, जो जो हम हमारी सरकारों से, हमारे समाच से, हमारे परिवारों से, हमारे जो निकटवर्ति उन से, समाच के साथ रहके, ये कोरोना की लड़ाई लड़ना और इस राष्ट को कोरोना से बाहर निकालना, और साथ साथ में आने वाली समस्याओ को भी, सभी समस्याओ को भी चुल जाने के कुंध्यां निए हम संहें हुना या हमेरे पास मार गए है आतुल लडे सर के पास में आना चाहिए तो लिए अच्छी बात है कि अगर टास्पोर्स का गठन हुआ है और जो है वह काट वी लेकिन एक अच्छा है कि BCNA केवल डॉक्टर को यह डॉक्टर साफ को लेकर या खुरा डॉक्त का पैनल लेकर यह डिसकेशन करना चाहिए और समाज में प्रति उनका जो करतव है सामाजी करतव है उसके बारे में क्या हो सकता है वो भी देखना चाहिए राज्य सरकार क्या कर सकते हैं यह समस्तार से जुझने के लिए यह इस पर काम करना चाहिए और हर वेक्ति ने जैसा बावन कुरेजी ने कहा है यह हर वेक्ति का एक राष्ट कार्या है एक बोट बड़े आपड़ा आई है तो इस आपड़ा में सब इकटे होकर हम इसे इसे लड़ेंगे तो जल्दी इससे निजात पाएंगे और एक स्वस्थ समाज जो है वो भी हमारा बना रहेगा थैंक्यू थैंक्यू अर्टुल जी मैं इम्रान के पास में आना जाओं इम्रान आपकी कंप्लेश टिपनी जी जैसे कि बावन कुरेजी ने कहा डॉक्टर साब ने कहा कि जो मेंटल ट्रेस्ट ज कि यह सारे चीजों से हम निजात कैसे पाएं इस सरकार को दोनों सरकार को राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो कॉंग्रेस या पार्टी हो यह सब ने मिलकर आकि इसका सलूशन रूगना चाहिए बहुत-बहुत शुक्रिया अंतिम चरण में मैं चंदू सर्थ से भी बात क ऄगन्यस सरकार के लिए को दिया है कि आगे क्याकरना हमारी इस हमारी इस चैनल के माध्यम से बाष्ञार को इसार को पुछ चो 아니라 के कि करता के तरप से जो समझा होती आप तक पूचा रहा है डप्टर साब ने लोगों के इसके बाद में क्या होगी क्या होगी हम लोग सिप कोरोना बीमारी से लटाएं लेकिन दूसरी जित्ती विमारिया पनप्री उसको इग्नोर करते जा रहा सतर दिन में यह होना चाहिए थी बाकी लोगों की भी प्लानिंग होने चाहिए जैसे mentally stress हाएगा क्योंकि पेट की आग जब साब नहीं बुझेगी ना तो पूरुना भी उसको नहीं रहेगा पूरुना के डर से जो भी भागे पूरुना का डर नहीं रहेगा पेट के आग के लिए वहाँ पर उसको मरने को प्यार हो जाएगा यह इस्तिती यहाँ पर पैदा नहीं हो इस डिसकस का उद्देश चाहिए एक भी इसमें से जो डॉक्तर साब ने बता हैं हां से जो बता एक था भी कोई आप इस में से कर पाओता हमारे इस परिवार पाया है जो परिवार इवसा एक साथ जूट कर इस परिथिती कुछ होया हमने देखा है कि कैसे लोगों को तकलिपों का सामना करते करते अपनी घरों पे विज़ाना पड़ा है जो अपनी मा का आचल फीच रहा था जिसकी मा अब इस दुनिया में नहरेती ये भी होया है लेकिन आने वाला समय शायर इससे कटिन हो या अच्छा हो हमें एक साथ एक जुट रहकर इस परिसी से निजात पान्या पड़ेगा मैं शुक्र गुजा हूँ खासकर के डॉक्टर साब कर जिन्हों ने एक नए विशे के तरफ धाम नाथा कि हमें इसके साथ में लड़ते लड़ते अपना मानसी संतुलन भी बहुत बहतर तरीके से हमें बना कर फो से τु कर दो दिरो ग़गा हुआ लुक्र रहकर जएगा हुआ हिए विए हुआ को रजाए हुआ हुआ है दे पुआ है कर बहुर हो देखा हूआ है baix द刃 को Special gebru ं falar यह को I am a लिवदगे भी के दिन Bennettी कर दो सीमि झȭट एा दिन स्बसा भी कर से दे का दो से भीक ले प